Good morning students, welcome in our GK class 4th, now we are going to start our 3rd chapter, in the park, तो बच्चो इस chapter में आपको कुछ good manners दिये विये हैं, कि आप किसी पार्क में अगर जाते हैं, तो आपको किस तरह से अपना behavior रखना चाहिए, किस तरह से वहां सारे नियमों का rules follow करने चाहिए, अपने आसपास cleanliness बनाए रखना चाहिए, इन सब चीजों के लिए आपको ये chapter दिया गया है, ओके, so now we see, देखिए, एक पुरे पार्क का डाइग्राम दिया हुआ है, है न, तो जब आप ऐसे किसी पार्क में या प्लेग्राउंड में आप जब जाते हैं, तो आपको कुछ rules follow करने चाहिए, कुछ अपने behavior, अपना behavior किस तरह से रखना चाहिए, यह हम देखेंगे, ठी एक है, so now first sentence, children you should tag turns on the swing, tag turns on the swing means, it means बच्चो आपको किसी swing means जूला, है न, किसी जूले पर या किसी भी game में अगर आप जा रहे हैं, तो उसमें turn by turn, है न, one by one आपको जाना है, साथ में उसमें खेलने की कोशिस नहीं करनी है, या साथ में आपको swing नहीं करना है, otherwise आप गिर सकते हैं, आपको चोट लग सकती है, या दूसरा बच्चा जिसके साथ आप swing कर रहे हैं, उससे भी चोटा सकती है, okay, so tag turns on your, on the swing, okay, now we see second rule, second sentence, is throw waste into the garbage bin, आपको अगर आप कोई, आपके पास कोई waste material है, जिसे आपको throw करना है, तो आपको उसको गार्डन में इधर उधर throw नहीं करना है, बलकि एक proper जो dust भी वहां रखा होगा, garbage bin रखा होगा, उसमें ही जाकर आपको डालना है, उसमें ही waste material फेंगना है, ठीक है? listening to other without interrupting in good manners, अगर कोई कुछ आपको बोल रहा है, बता रहा है, वहां पर तो बिना interrupt किये, या बिना उन्हें हस्त छेप किये, या बिना भीच में ब्रोके, उनकी बात आपको अच्छे से, ध्यान से सुननी है, games are fun if we play together, और ये चीज़ याद रखनी है, कि अपने को ये नहीं सोचना है, वहां जाकर कि ये चीज़ मेरा अकेले का है, यहां इस place पर मैं अकेले खेलूँगा, बलकि games कैसे हैं, games are fun if we play together, अगर हम साथ में खेलेंगे, तो games में और मज़ा आएगा, और अच्छा लगीगा बट swing और और भी जो sliders वगए रहे हैं, उनमें आपको साथ में नहीं जाना है, turn by turn, अपनी turn के according ही one by one वहां जाना है, बट जब आप कहीं खेल रहे हैं, तो आपको ये नहीं होना चीज़ आप में, कि ये place पर क्यों मैं खेलूँगा, ये place मेरा है, बलकि सब लोग साथ में मिलकर खेलना चाहिए, always greet your elders, हमेशा आपके बड़े अगर आपको वहां मिलते हैं, तो या कोई और भी बड़े वहां present हैं, अगर कोई सी और बच्चे के बड़े parents अगर वहां पर हैं, बड़े लोग elders हैं, अगर वहां तो आपको उन्हें greet करना चाहिए, wish करना चाहिए, न Yes, now sixth sentence, keep a safe distance from the child ahead of you on the side, do not push, जहां आप खेल रहे हों, वहां आसपास आपके सामने आपके पास कोई बच्चा हो, तो उससे एक proper distance में रहना है, आपको उसे push नहीं करना है, otherwise, आप लोग की लड़ाई हो जाएगी, आपको या उस बच्चे को चोड भी लग सकती है, इसलिए एक proper distance आपको maintain करके रखना है, ठीक है बच्चों, तो ये कुछ बाते दी भी हैं, good manners दीर भी हैं इस chapter में, जो आपके लिए बहुत जरूरी है आपके इसके बच्चों के लिए, आप इन सब चीजों को follow जरूर करिए, it is very necessary for all of you, okay, thank you children. आप बशूरी है झाल